Hello friends, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं worksheet for kids. तो आज हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में Conjunction के बारे में। Conjunction क्या होते हैं। तो फर्स्ट हम रीड कर लेते हैं कुछ सेंटेंस जिससे हमको Conjunction के बारे में अच्छी तरह से पता चले। तो चलिए फर्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। ये है first sentence, I have a cat and a dog. वही सेकंड सेंटेंस है, I like ice cream but I do not like milk. तो इसमें आप ध्यान देंगे, पहले हम फर्स्ट सेंटेंस में देखते हैं, I have a cat and a dog. तो यहाँ पर एक कैट है और एक डॉग है, तो कैट और डॉग को एंड यहाँ पर जोड़ रहा है। एंड फर्स्ट सेंटेंस में कैट और डॉग जो अलग-अलग वर्ड है उनको जोड़ रहा है। सेकंड सेंटेंस में हम देखते हैं, दो सेंटेंस है, I like ice cream but I do not like milk. तो यहाँ पर बट इन दोनों सेंटेंस को जोड़ रहा है। तो इन्हीं चीज़ों को, इन्हीं वर्ड्स को हम कहते हैं Conjunction, यानी एंड और बट यहाँ पर Conjunction है और Conjunction हम इनको कहते हैं। उसके बाद देखते हैं कि एंड का यूज़ हम कहाँ पर करेंगे और बट का यूज़ कहाँ पर करेंगे। एंड का यूज़ हमेशा वहाँ पर होता है जहाँ पर दो सिमिलर वर्ड्स हो, सिमिलर एक्शन वर्ड हो या सिमिलर सेंटेंस हो, वहाँ पर हमेशा एंड का यूज़ होगा। वहीं बट का यूज़ डिफरेंट सेंटेंस के लिए होता है। दो अलग-अलग सेंटेंस होंगे तो वहाँ पर बट का यूज़ होगा, बट सिमिलर एक जैसे एक ही कैटेगरी के होंगे तो एंड का यूज़ वहाँ पर होगा। अब आगे हम इस चीज़ को और अच्छे से समझने के लिए worksheet करेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर एक एक्सरसाइज है, टिक द करेक्ट सेंटेंस। हमें कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, इनमें से जो करेक्ट सेंटेंस है उसको हमने टिक करना है। तो फर्स्ट सेंटेंस है my mother likes to sing but dance. अब हमें यहाँ पर सिंग और डांस को देखना है। अब हम यहाँ पर सिंग और डांस को देखते हैं तो ये दोनों एक ही कैटेगरी के यानी सिमिलर वर्ड्स है, तो यहाँ पर एंड का यूज़ होना चाहिए ना कि बट का। तो ये सेंटेंस गलत है, तो इसको हम रॉन्ग कर लेते हैं। उसके बाद Ahmed has a new pen and pencil. तो पेन और पेंसिल एक ही कैटेगरी के सेंटेंस है, सिमिलर वर्ड है, एंड यहाँ पर सही है, तो इसको हम करेक्ट कर लेते हैं। Today is a holiday but tomorrow we have school. तो यहाँ पर हॉलीडे है और यहाँ पर स्कूल है, तो ये डिफरेंट कैटेगरी है, दोनों अलग-अलग सेंटेंस है, बट का यूज यहाँ पर सही है।
Nita ate rice but egg curry. Nita ate rice but egg curry. तो यहाँ पर बट का यूज़ गलत है क्योंकि ये दोनों एक ही कैटेगरी के सेंटेंस है, सिमिलर है राइस एग करी, तो ये गलत है, यहाँ पर होना चाहिए था rice and egg curry. Tom is tall but Mary is short. तो यहाँ पर दोनों डिफरेंट सेंटेंस है, यहाँ पर टॉल है और यहाँ पर अपोजिट है शॉर्ट, तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, बट ही होना चाहिए, ये सही है।
अब हम यहाँ पर एक और worksheet देखेंगे जिसमें हमें एंड और बट का यूज़ करना है, यानी Conjunction का यूज़ करना है। John wanted to buy new shoes, John wanted new socks. तो यहाँ पर दोनों बातें, दोनों सेंटेंस जॉन के लिए है, तो हम इसको इस तरह से लिखेंगे, John wanted to buy new shoes and socks, क्योंकि शूज़ एंड सॉक्स एक ही कैटेगरी में है, जॉन ने ही यूज़ किया है, तो इसको एंड लगा के हम Conjunction लगाएंगे। अगला है Peter walks to school, Mary comes by bus. Peter but Mary comes by bus. तो इस तरह से हम इसको लिखेंगे, Peter walks to school but Mary comes by bus. Ashok is tall, his sister is short. तो यहाँ पर दोनों अपोजिट है, तो Ashok is tall but his sister is short. तो इस अगला हमारा सेंटेंस है he ate his dinner, he went to bed. तो दोनों एक ही इंसान के लिए प्रयोग हो रहे हैं दोनों सेंटेंस, तो हम इसको इस तरह से लिखेंगे, he ate his dinner and went to bed. Went to bed. My mother has roses in her garden, my mother has lily, lilies in her garden. तो इसको इस तरह से लिखेंगे, my mother has rose and lilies in her garden. तो एंड का यूज़ यहाँ पर होगा। तो इस तरह से हम Conjunction की worksheet बच्चे को कराएंगे। बस बच्चे को ये पहचानना है कि सिमिलर कैटेगरीज क्या, क्या होती है। जैसे नीडल एंड थ्रेड, ये सिमिलर कैटेगरीज है, दोनों एक ही चीज़ में प्रयोग की जाए। इसी तरह sun and moon similar categories है, गर्ल एंड बॉयज़ और ब्लैक एंड वाइट, ये सब भी सिमिलर कैटेगरीज है। तो बच्चे को पहचानना है सिमिलर, अ, कैटेगरीज क्या है और अपोजिट क्या है। तो अपोजिट होगा तो बट लगेगा और सिमिलर होगा, अ, और एक ही चीज़ के लिए यूज़ होगा तो उसमें जो है एंड आएगा। तो ये रहे Conjunction.